खेसारी और पवन के फैंस फिर भिड़ गए। परदेसिया गाना क्या आया, लोगों ने फिर अपनी तरफ से कई जंगें छेड़ दी। जैसे कि खेसारी के फैंस अब ये कह रहे हैं कि एक दिन में सबसे ज़्यादा व्यूज़ लाने वाले कोई और नहीं खेसारी लाल यादव हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में। तो वहीं दूसरी तरफ खेसारी के फैंस से उलट पवन के फैंस ये कह रहे हैं कि अब तुम्हारे स्टार्स के गानों पे ऐड लग रहा है तो गलत बात नहीं है। पवन सिंह या फिर रितेश पांडे के गानों पर ऐड लग जाता है तो तुम सभी की जल क्यों उठती है। वैसे ऐसा पहला मौका नहीं है जब खेसारी के किसी गाने पर ऐड लगा हो। इससे पहले अपनी तो जैसे तैसे से लेकर कई ऐसे भोजपुरिया सॉन्ग हैं जिस पर खेसारी लाल यादव के गानों पर ऐड लग चुका है। वैसे हम हमेशा अपने वीडियो में ये बात कहते हैं, ऐड लगाना गलत बात नहीं होती। ऐड तो बॉलीवुड हॉलीवुड वाले भी लगाते हैं, तो उसमें कौन सी बहुत बड़ी बात हो गई अगर किसी ने ऐड लगा लिया। सिर्फ भोजपुरी इंडस्ट्री में क्यों इसे बहुत बुरे ढंग से देखा जाता है। अपने काम की पब्लिसिटी करना गलत बात बिल्कुल नहीं होती, फिर वो चाहे पवन हो, खेसारी हो, दिनेश लाल यादव निरहुआ हो या फिर रितेश पांडे जैसे कई बड़े कलाकार हों भोजपुरिया के, अगर वो ऐड लगाते हैं अपने गानों पर, फिल्मों पर, ट्रेलर पर, तो गलत बात बिल्कुल नहीं होती। ये एक तरह से प्रचार करने का जरिया होता है। आजकल के समय में जब सोशल मीडिया इतना एक्टिव हो गया है तो ऐड लगाना कौन सी बुरी बात होती है। वैसे भोजपुरिया स्टार्स के फैंस ऐड को लेकर आपस में बहुत लड़ते रहते हैं और ये लड़ाई अब स्टार्स के बीच भी होने लगी है। वैसे यहाँ हम ये बता दें कि ऐड को लेकर हमारे भोजपुरिया सितारे भी भिड़ जाते हैं, लेकिन अब धीरे धीरे से थोड़ी समझ भोजपुरी दर्शकों में आ रही है कि ऐड को अब वो उतने बुरे ढंग से नहीं देखते जितना बुरे ढंग से पहले वो देखा करते थे। वैसे इस समझदारी को जितना समझ लिया जाए वो अच्छा ही होगा। आप क्या सोचते हैं इस बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।